स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को गबन का उन्नीसवां भाग पढ़ाऊँगी। सो आप लोग ध्यान से सुनिए। रतन, आखिर क्यों? जालपा, पहले कार को बढ़ाओ फिर बताऊँ। रतन, नहीं पहले बता दो। जालपा, नहीं यह न होगा, पहले कार को बढ़ाओ। रतन ने हारकर कार को बढ़ाया और बोली, अच्छा अब तो बताओगी? जालपा ने उलाहने के भाव से कहा, इतनी बात तो तुम्हें खुद ही समझ लेनी चाहिए थी, मुझसे क्या पूछती हो? अब ये चीज़ें मेरे किस काम की हैं, इन्हें देखकर मुझे दुख होता है। जब देखने वाला ही न रहा तो इन्हें रखकर क्या करूँ? रतन ने एक लंबी सांस खींची और जालपा का हाथ पकड़कर कांपते हुए स्वर में बोली, बाबूजी के साथ तुम यह बड़ा अन्याय कर रही हो बहन। वे कितने उमंग से इन्हें लाए होंगे, तुम्हारे अंगों पर इनकी शोभा देखकर कितना प्रसन्न हुए होंगे। एक एक चीज उनके प्रेम की एक स्मृति है, उन्हें गंगा में बहाकर तुम उस प्रेम का घोर अनादर कर रही हो। जालपा विचार में डूब गई, मन में संकल्प विकल्प होने लगा, किंतु एक ही क्षण में वह फिर संभल गई। बोली, यह बात नहीं है बहन, जब तक ये चीजें मेरी आंखों से दूर न हो जाएगी मेरी मेरा चित्त शांत न होगा। इसी विलासिता ने मेरी यह दुर्गति की है। यह मेरी विपत्ति की गठरी है, प्रेम की स्मृति नहीं। प्रेम तो मेरे हृदय पर अंकित है। रतन, तुम्हारा हृदय बड़ा कठोर है जालपा, मैं शायद ऐसा न कर सकती। जालपा, कौन? लेकिन मैं तो इन्हें अपनी विपत्ति का मूल समझती हूँ। एक क्षण चुप रहने के बाद वह फिर बोली, उन्होंने मेरे साथ बड़ा अन्याय किया है बहन। जो पुरुष अपनी स्त्री से कोई पर्दा रखता है, मैं समझती हूँ वह उससे प्रेम नहीं करता। मैं उनकी जगह पर होती तो ये तिलांजलि देकर न भागती, अपने मन की सारी व्यथा कथा सुना कर सुनाती और जो कुछ करती उनकी सलाह से करती। स्त्री और पुरुष में दुराव कैसा? रतन ने गंभीर मुस्कान के साथ कहा, ऐसे पुरुषों पुरुष तो बहुत कम होंगे जो स्त्री से अपना दिल खोलते हों। जब तुम स्वयं दिल में चोर रखती हो तो उनसे क्यों आशा रखती हो कि वे तुमसे कोई पर्दा न रखें? तुम इंसान से कह सकती हो कि तुमने तुम ईमान से कह सकती हो कि तुमने उनसे पर्दा नहीं रखा? जालपा ने सकुचाते हुए कहा, मैंने तो अपने मन में चोर नहीं रखा। रतन ने जोर देकर कहा, झूठ बोलती हो, बिल्कुल झूठ। अगर तुमने विश्वास किया होता तो वे भी खुलते। जालपा इस आक्षेप को अपने सिर से न टाल सकी। उसे ज्ञात हुआ, आज ज्ञात हुआ कि कपट का आरंभ पहले उसी की ओर से हुआ। गंगा का तट आ पहुंचा, कार रुक गई। जालपा उतरी और बैग को उठाने लगी, किंतु रतन ने उसका हाथ हटाकर कहा, नहीं, मैं इसे न ले जाने दूंगी, समझ लो कि डूब गए। जालपा, ऐसा कैसे समझ लूं? रतन, मुझ पर दया करो बहन के नाते। जालपा, बहन के नाते तुम्हारे पैर धो सकती हूँ, मगर इन कांटों को हृदय में नहीं रख सकते। रतन के भौहें सिकोड़ कर कहा, किसी तरह न मानेगी? जालपा ने स्थिर भाव से कहा, हाँ, किसी तरह नहीं। रतन ने विरक्त होकर मुंह फेर लिया। जालपा ने बैग उठा लिया और तेजी से घाट से उतरकर जल घाट तक पहुंच गई। फिर बैग को उठाकर पानी में फेंक दिया। अपनी निर्बलता पर यह विजय पाकर उसका मुख प्रदीप्त हो गया। आज उसे जितना गर्व और आनंद हुआ उतना इन चीजों को पाकर भी न हुआ था। उन असंख्य प्राणियों में जो उस समय स्नान कर ध्यान कर रहे थे, कदाचित किसी को अपने अंतःकरण में प्रकाश का ऐसा अनुभव न हुआ होगा, मानो प्रभात की सुनहरी ज्योति उसके रोम रोम में व्याप्त हो रही है।
जब वह स्नान करके ऊपर आई तो रतन ने पूछा, डुबा दिया? जालपा हाँ। रतन, बड़ी निष्ठुर निठुर हो। जालपा, यही निठुरता मन पर विजय पाती है। अगर कुछ दिन पहले निठुर हो जाती तो आज यह दिन क्यों आता? कार चल पड़ी। रमानाथ को कलकत्ते आए हुए दो महीने के ऊपर हो गए हैं। वह अभी तक देवीदीन के घर पड़ा हुआ है। उसे हमेशा यही धुन सवार रहती है कि रुपए कहाँ से आवे। तरह तरह के मंसूबे बांधता है भांति भांति कल्पनाएँ करता है, पर घर से बाहर नहीं निकलता। हाँ, जब खूब अंधेरा हो जाता है तो वह एक बार एक बार मोहल्ले के वाचनालय में ज़रूर जाता है। अपने नगर और प्रांत के समाचारों के लिए उसका मन सदैव उत्सुक रहता है। उसने वह नोटिस देखी जो दयानाथ के ने पत्रों में छपवाई थी, पर उस पर विश्वास न आया। कौन जाने पुलिस ने उस पुलिस ने उसे गिरफ़्तार करने के लिए माया रची हो। रुपए वाला किसने किसने चुकाए होंगे? असंभव। एक दिन उसी पत्र में रमानाथ को जालपा का एक छपा खत छपा मिला। जालपा ने आग्रह और याचना से भरे हुए शब्दों में उसे घर लौट आने की प्रेरणा की थी। उसने लिखा था, तुम्हारे जी में किसी का कुछ बाकी नहीं है, कोई तुमसे कुछ न कहेगा। रमा का मन चंचल हो उठा, लेकिन तुरंत ही उसे ख्याल आया, यह भी पुलिस की शरारत होगी। जालपा ने यह पत्र लिखा, इसका क्या प्रमाण है? अगर यह भी मान लिया जाए कि रुपए घर वालों ने अदा कर दिए होंगे तो क्या है इस दशा में भी वह घर जा सकता है? शहर भर में उसकी बदनामी हो ही गई होगी, पुलिस में इतला की जा चुकी होगी। उसने निश्चय किया कि मैं नहीं जाऊँगा जब तक कम से कम पाँच हज़ार रुपये हाथ में न हो जाएँगे, घर जाने का नाम न लूँगा। और रुपए नहीं दिए गए तो पुलिस से मेरी खोज में है तो कभी कभी घर न जाऊँगा, कभी नहीं। देवीदीन के घर में कोठरी दो कोठरियाँ थी और उसने और सामने एक बरामदा था। बरामदे में दुकान थी। एक कोठरी में खाना बनता था, दूसरी कोठरी में बर्तन भाड़ भाड़ रखे हुए थे। ऊपर एक कोठरी थी और छोटी सी खुली हुई छत। रमा इसी ऊपर के हिस्से में रहता था। देवीदीन के रहने सोने बैठने का कोई विशेष स्थान न था। रात को दुकान बढ़ाने के बाद वही बरामदा शयन गृह बन जाता था। दोनों वही पड़े रहते थे। देवीदीन का काम चिलम पीना और दिन भर गप्पे लड़ाना था। दुकान का सारा काम बुढ़िया करती थी। मंडी जाकर माल लाना, स्टेशन से माल भेजना या लेना, यह सब भी वही कर लेती थी। देवीदीन का ग्राहकों को पहचानता तक न था। थोड़ी सी हिंदी जानता था। बैठा बैठा रामायण, तोता मैना, राम रासलीला या माता मरियम की कहानी पढ़ा करता। जब से रमा आ गया, बूढ़े को अंग्रेज़ी पढ़ने का शौक हो गया। सवेरे ही प्राइमर लाकर बैठ जाता है और नौ दस बजे तक अक्षर पढ़ता रहता है। बीच बीच में लतीफ़े भी होते जाते हैं जिनका देवीदीन के पास अखंड भंडार है। मगर जग्गो का को रमा का आसन जमाना अच्छा नहीं लगता। वह उसे अपना मुनीम तो बनाए हुए है, हिसाब किताब उसी से लिखवाती है, पर इतने से कम इतने से काम के लिए वह एक आदमी रखना व्यर्थ समझती है। यह काम तो वह ग्राहकों से यूँ ही करा लेती थी। उसे रमा का रह, रहना खलता था, पर रमा इतना नम्र, इतना सेवा तत्पर, इतना धर्मनिष्ठ है कि वह स्पष्ट से कोई आपत्ति नहीं कर न कर सकती थी।
हाँ, दूसरों पर रखकर श्लेष रूप से उसे सुना सुनाकर दिल का गुबार निकालती रहती है। रमा ने अपने को ब्राह्मण कर रखा है और उसी धर्म का पालन करता है। ब्राह्मण और धर्मनिष्ठ बनकर वह दोनों प्राणियों का श्रद्धा पात्र बन सकता है। बुढ़िया के भाव और व्यवहार को खूब समझता है, पर क्या करे, बेहयाई करने पर मजबूर है। परिस्थिति ने उसके आत्मसम्मान का अपहरण कर डाला है। एक दिन रमानाथ वाचनालय में बैठा हुआ पत्र पढ़ रहा था कि एकाएक उसे रतन दिखाई पड़ गई। उसके अंदाज से मालूम होता था कि वह किसी को खोज रही है। बीसों आदमी बैठे पुस्तक और पत्र पढ़ रहे थे। रमा की छाती धक धक करने लगी। वह रतन की आँखें बचाकर सिर झुकाए हुए कमरे से निकल गया और पीछे के अंधेरे बरामदे में, जहाँ पुराने टूटे फूटे संदूक और कुर्सियाँ पड़ी हुई थी, छिपा खड़ा रहा। रतन से मिलने और घर के समाचार पूछने के लिए उसकी आत्मा तड़प रही थी, पर मारे संकोच के सामने न आ सकता था। आह, कितनी बातें पूछने की थी, पर उनमें मुख्य यही थी कि जालपा के विचार उसके विषय में क्या है। उसकी निष्ठुरता पर रोती थी, रोती तो नहीं है, उसकी उदंडता पर छुप तो नहीं है, उसे धूर्त और बेईमान तो नहीं समझ रही है, दुबली तो नहीं हो गई है, और लोगों के क्या भाव है, क्या घर की तलाशी हुई, मुकदमा चला। ऐसी ही हज़ारों बातें जानने के लिए वह विकल हो रहा था, पर मुँह कैसे दिखाए। वह झाँक झाँक कर देखता रहा। जब रतन चली गई, मोटर चल दिया, तब उसकी जान में जान आई। उसी दिन में से एक सप्ताह तक वह वाचनालय न गया, घर से निकला तक नहीं। कभी कभी पड़े पड़े रमा का जी ऐसा घबराता कि पुलिस में जाकर सारी कथा का सुनाए, जो कुछ होना है हो जाए। साल दो साल की कैद इस आजीवन कारावास से तो अच्छी ही है। फिर वह नए सिरे से जीवन संग्राम में प्रवेश करेगा, हाथ पाँव बचाकर काम करेगा, अपनी चादर के बाहर जौ भर भी पाँव न रखे फैलाएगा। लेकिन एक ही क्षण में हिम्मत टूट जाती है। इस प्रकार दो महीने और बीत गए। पूस का महीना आया। रमा के पास जोड़ों का जाड़ों का कोई कपड़ा न था। घर से तो वह कोई चीज़ लाया ही न था। यहाँ भी कोई चीज़ बनवा न सका था। अब तो अब तक तो उसने धोती ओढ़कर किसी तरह रातें काटी, पर पूस के कड़काते जाड़े लिहाफ या कंबल के बगैर कैसे करते। बेचारा रात भर गठरी बना पड़ा रहता। जब बहुत सर्दी लगती तो बिछावन ओढ़ लेता। देवीदीन ने उसे एक पुरानी दरी बिछाने को दे दी थी। उसके घर में शायद यही सबसे अच्छा बिछावन था। इस श्रेणी के लोग चाहे दस हज़ार के गहने पहन ले, शादी ब्याह में दस हज़ार खर्च कर दे, पर बिछावन गुदड़ ही रखेंगे। इस सड़ी हुई दरी से जाड़ा भला क्या जाता, पर कुछ न होने से अच्छा ही था। रमा संकोचवश देवीदीन से कुछ न कह सकता था और देवीदीन भी शायद इतना बड़ा खर्च न उठाना चाहता था। यह संभव है इधर उसकी निगाह ही न जाती हो। जब दिन ढलने लगता तो रमा के रात के कष्ट की कल्पना से भयभीत हो उठता था, मानो काली बला दौड़ती चली आती हो। रात को बार बार खिड़की खोलकर देखता कि सवेरा होने में कितनी कसर है। एक दिन शाम को वाचनालय जा रहा था कि उसने देखा एक बड़ी कोठरी के सामने हज़ारों कंगाले जमा हैं। उसने सोचा, यह क्या बात है, क्यों इतने आदमी जमा है। भीड़ के अंदर घुसकर देखा तो मालूम हुआ सेठ जी कंबलों का दान कर रहे हैं। कंबल बहुत घटिया थे, पतले और हल्के, पर जनता एक पर एक टूटी पड़ती थी। रमा के मन में आया, एक कंबल ले लूँ, यहाँ मुझे कौन जानता है, अगर कोई जान भी जाए तो क्या हरज है। गरीब ब्राह्मण अगर दान का अधिकारी नहीं है तो और कौन है।
लेकिन एक ही क्षण में उसका आत्मसम्मान जाग उठा। वह कुछ देर वहाँ खड़ा ताकता रहा, फिर आगे बढ़ा। उसके माथे पर तिलक देखकर मुनीम जी ने समझ लिया, यह ब्राह्मण है। इतने सारे कंगालों में ब्राह्मणों की संख्या बहुत कम थी। ब्राह्मण को दान देने का पुण्य और कुछ और ही है। मुनीम मन में प्रसन्न था, एक ब्राह्मण देवता दिखाई तो दिए। इसलिए जब उनसे, उसने रमा को जाते देखा तो बोला, पंडित जी कहाँ चले? कंबल तो लेते जाइए। रमा मारे संकोच के गड़ गया। उस, उसके मुँह से केवल इतना ही निकला है, मुझे इच्छा नहीं है। यह कहकर वह फिर बढ़ा। मुनीम जी ने समझा शायद कंबल घटिया देकर देव, देवता जी चले जा रहे हैं। ऐसे आत्मसम्मान वाले देवता उसे अपने जीवन में शायद कभी मिले ही न थे। कोई दूसरा ब्राह्मण होता तो दो चार चिकनी चुपड़ी बातें करता और अच्छे कंबल माँगता। यह देवता बिना कुछ कहे निर्व्याज भाव से चले जा रहे हैं। तो अवश्य कोई त्यागी जीव है। <clears throat> उसने लपक कर रमा का हाथ पकड़ लिया और बोला, आओ तो महाराज, आपके लिए चोखा कंबल रखा है, यह तो कंगालों के लिए है। रमा ने देखा कि बिना मांगे एक चीज़ मिल रही है, ज़बरदस्ती गले लगाई जा रही है तो वह दो बार और नहीं नहीं करके मुनि के साथ अंदर चला गया। मुनि ने उसे कोठी में ले जाकर तख्त पर बैठाया और एक अच्छा सा दबीज कंबल भेंट किया। रमा की संतोष वृत्ति का उस पर इतना प्रभाव पड़ा कि उसने पाँच रुपये दक्षिणा भी देना चाहा, किंतु रमा ने उसे लेने से साफ़ इनकार कर दिया। जन्म जन्मांतर के संचित मर्यादा कंबल लेकर ही आहत उठी थी। दक्षिणा के लिए हाथ फैलाना उसके लिए असंभव हो गया। मुनि ने चकित होकर कहा, आप यह भेंट न स्वीकार करेंगे तो सेठ जी को बड़ा दुख होगा। रमा ने विरक्त होकर कहा, आपके आग्रह से मैंने कंबल ले लिया, पर दक्षिणा नहीं ले सकता। मुझे धन की आवश्यकता नहीं। जिस सज्जन ने घर के घर टिका हुआ हूँ, वह मुझे भोजन देते हैं और मुझे लेकर क्या करना है? सेठ जी मानेंगे नहीं, आप मेरी ओर से क्षमा मांग लीजिएगा। आपके त्याग को धन्य है, ऐसे ही ब्राह्मण से धर्म की मर्यादा बनी हुई है। कुछ देर बैठिए तो सेठ जी आते होंगे। आपके दर्शन पाकर बहुत प्रसन्न होंगे। ब्राह्मण के परम भक्त हैं। त्रिकाल संध्या वंदन करते हैं। महाराज तीन बजे रात को गंगा तट पर पहुँच जाते हैं और वहाँ से आकर पूजा पर बैठ जाते हैं। दस बजे भागवत का पारायण करते हैं। मध्यान्ह को भोजन पाते हैं, तब कोठी में आते हैं। तीन चार बजे फिर संध्या करने चले जाते हैं। आठ बजे थोड़ी देर के लिए फिर आते हैं। नौ बजे ठाकुर द्वारे में कीर्तन सुनते हैं और फिर संध्या करके भोजन पाते हैं। थोड़ी देर में आते ही होंगे। आप कुछ देर बैठे तो बड़ा अच्छा हो, आपका स्थान कहाँ है? रमा ने प्रयाग न बताकर काशी बतलाया। इस पर मुनि जी का आग्रह और बढ़ा। पर रमा को यह शंका हो रही थी कि कहीं सेठ जी ने कोई धार्मिक प्रसंग छेड़ दिया तो सारी कलई खुल जाएगी। किसी दूसरे दिन आने का वचन देकर उसने पिंड छुड़ाया। नौ बजे वाचनालय से लौटा तो डर रहा था कि कहीं देवी ने कंबल देकर पूछा कहाँ से लाए तो क्या जवाब दूँगा? कोई बहाना कर दूँगा। कह दूँगा एक पहचान की दुकान से उधार लाया हूँ। देवी ने कंबल देखते ही पूछा, सेठ करोड़ीमल के यहाँ पहुँच गए क्या महाराज? हम्म।
रमा ने पूछा, कौन से करुणीमल? अरे वही जिसकी वह बड़ी लाल कोठी है। रमा कोई बहाना न कर सका, बोला हाँ मुनीम जी ने पिंड ही न छोड़ा, बड़ा धर्मात्मा जी है। देवीदीन मुस्कुरा कर कहा, बड़ा धर्मात्मा, उसी के थामे तो यह धरती थमी है, नहीं तो अब तक मिट गई होती। रमानाथ, काम तो धर्मात्माओं किसके ही करता है, मन का हाल ईश्वर जाने, जो सारे दिन पूजा पाठ और दान व्रत में लगा रहे हैं। उसे धर्मात्मा नहीं तो और क्या कहा जाए? देवीदीन, उसे पापी कहना चाहिए, महापापी। दया तो उसके पास से होकर भी नहीं निकली, उसकी जूट की मिल है, मजदूरों के साथ जितनी निर्दयता इसकी मिल में होती है और कहीं नहीं होती। आदमियों को हंटरों से पिटवाता है, हंटरों से। चर्बी मिला घी बेचकर इसने लाखों कमा लिए। नो, कोई नौकर एक मिनट की भी देर करे तो तुरंत तलब कर काट लेता है। अगर साल में दो चार हज़ार दान कर दे तो पाप का धन पचे कैसे? धर्म कर्म वाले ब्राह्मण तो उसके द्वार पर झांकते भी नहीं। तुम्हारे सिवा वहाँ कोई पंडित था? रमा ने सिर हिलाया, कोई जाता ही नहीं। हाँ लोभी लंपट पहुँच जाते हैं, जितने पुजारी देखे सबको पत्थर ही पाया। पत्थर पूछते पूछते इनके दिल भी पत्थर हो जाते हैं। इसके तीन तो बड़े बड़े धर्मशाले हैं, मुद्दा है, पाखंडी है। आदमी चाहे और कुछ न करे, मन में दया बनाए रखे, यही सौ धर्मों का एक धर्म है। दिन की रखी हुई रोटियाँ खाकर जब रमा कंबल ओढ़कर लेटा तो उसे बड़ी ग्लानि होने लगी। रिश्वत में उसने हज़ारों रुपए मारे थे, पर कभी एक क्षण के लिए भी उसे ग्लानि न आई थी। रिश्वत बुद्धि से, कौशल से, पुरुषार्थ से मिलती है। दान पौरुषहीन, कर्महीन या पाखंडियों का आधार है। वह सोच रहा था, मैं अब इतना दीन हूँ कि भोजन और वस्त्र के लिए मुझे दान लेना पड़ता है। वह देवीदीन के घर दो महीने से पड़ा हुआ था, पर देवीदीन उसे भिक्षुक नहीं, मेहमान समझता था। उसके मन में कभी दान का भाव आया ही नहीं था। रमा के मन में ऐसा उद्योग उठा कि इसी तम थाने में जाकर अपना सारा वृत्तांत कह सुनाया। यही ना होगा, दो तीन साल साल की सजा हो जाएगी, फिर यो तो प्राण सूली पर न टंगे रहेंगे, कहीं डूब ही क्यों न जाए मरूं। इस तरह जीने से फ़ायदा ही क्या है, न घर का न घाट का, दूसरों का भार तो क्या उठाऊँगा, अपने लिए दूसरों का मुँह ताकता हूँ। इस जीवन से किसका उपकार हो रहा है, धिक्कार है मेरे जीवन को। रमा ने निश्चय किया कि कल निशंक होकर काम की टोह में निकलूँगा, जो कुछ होना है हो। अभी रमा मुँह हाथ धो ही रहा था कि देवी दिन प्राइमर लेकर आ पहुँचा और बोला, भैया यह तुम्हारी अंग्रेजी बड़ी विकट है। पास एस I R sir होता है तो पी I T पिट क्यों हो जाता है, बी यू टी बट है लेकिन पी यू टी पुट क्यों होता है? तुम्हें भी बड़ी कठिन लगती होगी। रमा ने मुस्कुराकर कहा, पहले तो कठिन लगती थी पर अब तो आसान मालूम होती है। देवी दिन जिस दिन प्राइमर खत्म होगी महा महावीर जी को सवा सेर लड्डू चढ़ाऊँगा। पराई मर मर का मतलब है पराई स्त्री मर जाए, मैं कहता हूँ हमारी मर, पराई के मरने से हमें क्या सुख है, तुम्हारे बाल बच्चे तो हैं ना भैया। रमा ने इस भाव से कहा, मानो है पर न होने के बराबर। हाँ है तो। कोई चिट्ठी चपाती आई थी ना, और तुमने लिखी? अरे तीन महीने से कोई चिट्ठी ही नहीं भेजी, घबराते ना होंगे लोग। जब तक यहाँ कोई ठिकाना न लग जाए क्या पत्र लिखूं? अरे भले आदमी, इतना तो लिख दो कि मैं यहाँ कुशल से हूँ।
घर से भाग आए थे, इन लोगों को, उन लोगों को कितनी चिंता हो रही होगी। माँ बाप तो है ना? हाँ है तो। देवी ने गिड़गिड़ा कर कहा तो भैया आज ही चिट्ठी डाल दो, मेरी बात मानो। रमा ने अब तक अपना हाल छिपाया था। उसके मन में कितनी ही बार इच्छा हुई कि देवी दिन से कह दूँ, एक बा ए पर बात ओठों तक आकर रुक जाती थी। वह देवीदीन के मुख से आलोचना सुनना चाहता था। वह जानना चाहता था कि वह क्या सलाह देता है। इसमें देवीदीन के सद्भाव ने उसे पराभूत कर दिया। बोला, घर से भाग आया हूँ। दादा, देवीदीन ने मूछों में मुस्कुराकर कहा, यह यह तो मैं जानता हूँ, क्या बाप से लड़ाई हो गई? नहीं, माँ ने कुछ कहा होगा या भी नहीं तो फिर घर वालों से ठन गई होगी। वह कहती होगी, मैं अलग रहूँगी, तुम कहते हो मैं अपने माँ बाप से अलग ना रहूँगा, या गहने के लिए जिद करती होगी, नाक में दम कर दिया होगा, क्यों? रमा ने लज्जित होकर कहा, कुछ ऐसी बात थी दादा, वह तो गहनों की बहुत इच्छुक न थी, लेकिन पा जाती तो प्रसन्न हो जाती थी, और मैं प्रेम की तरंग में आगा पीछा कुछ न सोचता था। देवीदीन के मुख से मानो आप ही आप निकल आया, सरकारी रकम तो नहीं उड़ा दी? रमा को रोमांच हो आया, छाती धक से हो गई। वह सरकारी रकम की बात उसे छिपाना चाहता था। देवीदीन के इस प्रश्न ने मानो उस पर छापा मार दिया। वह कुशल सैनिक की भांति अपनी सेना के घाट, सेना को घाटियों से जासूसों की आँख बचाकर निकाल लेना, ले जाना चाहता था, पर इस छापे ने उसकी सेना को अस्त व्यस्त कर दिया। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। वह एकाएक कुछ निश्चय न कर सका कि उसका, इसका क्या जवाब दूँ। देवीदीन ने उसके मन का भाव भाप कर कहा, प्रेम बड़ा बेढब होता है भैया, बड़े बड़े चुक जाते हैं, तुम तो अभी लड़के हो, गबन के हज़ारों मुकदमे हर साल होते हैं, तहकीकात की जाए तो सबका एक ही कारण हुआ कि गहना। दस बीस बार तो मैं आँखों देख चुका हूँ, यह रोग ही ऐसा है। औरत मुँह से तो यही कहे जाते है कि यह क्यों लाए, वह क्यों लाए, रुपए कहाँ से आएँगे, लेकिन उसका मन आनंद से नाचने लगता है। यही एक डाक बाबू रहते थे, बेचारे ने छुरी से गला काट लिया। बाप रे, ऐसा सनक गहनों का। एक दूसरे मियाँ साहब को मैं जानता हूँ जिनको पाँच साल की सजा हो गई, जेल जेल में ही मर गए। ये एक तीसरे पंडित जी को जानता हूँ जिन्होंने अफीम खाकर जान दे दी। बुरा रोग है, दूसरों को क्या कहूँ, मैं ही तीन साल की सजा काट चुका हूँ। जमाने की बात है, जब इस बुढ़िया पर जोबन था, ताकती थी तो मानो कलेजे पर तीर चला देती थी। मैं डाकिया था, मनी ऑर्डर तकसीम किया करता था। यह कानों के झुमकों के लिए जान खा रही थी, कहती थी सोने की ही लूँगी। इसका बाप चौधरी था, मेवे की दुकान थी, मिजाज बड़ा हुआ था, मुझ पर प्रेम का नशा छाया हुआ था। अपनी आमदनी की डेंगे मारता रहता था, कभी फूलों के हार लाता, कभी मिठाई, कभी अतर फुलेल, शहर का हल्का था। जमाना अच्छा था, दुकानदारों से जो चीज़ मांग लेता मिल जाती थी। आखिर मैंने एक मनी ऑर्डर पर झूठे दस्तखत बनाकर रुपए उड़ा लिए।
कुल तीस रुपए थे, झुमके लाकर इसे दे दिए। इतनी खुश हुई, इतनी खुश हुई कि, कि पूछो ही नहीं। लेकिन एक ही महीने में चोरी पकड़ ली गई। तीन साल की सजा हो गई। सजा काट कर निकला तो यहाँ भाग आया, फिर कभी घर नहीं गया। यह मुँह कैसे दिखाता? हाँ, घर पत्र भेज दिया, बुढ़िया खबर पाते ही चली आई। यह सब कुछ हुआ मगर गहनों से उसका पेट नहीं भरा। जब देखो कुछ न कुछ बनता ही रहता है। एक चीज आज बनवाई, कल उसी को तुड़वा कर तो कोई दूसरी चीज बनवाई। यही तार चला आता जाता है। एक सोनार मिल गया है, मजूरी में साग भाजी ले जाता है। मेरी तो सलाह है घर एक खत लिख दो, लेकिन पुलिस तो तुम्हारी टो में होगी। कहीं पता मिल गया तो काम बिगड़ जाएगा। मैं ना किसी से एक खत लिखवा कर भेज दूँ। रमा ने आग्रहपूर्वक कहा, नहीं दादा, दया करो, अनर्थ हो जाएगा। पुलिस से ज़्यादा तो मुझे घर वालों का भय है। देवी दीन, घर वाले खबर पाते ही आ जाएँगे, यह चर्चा ही न उठेगी, उनकी कोई चिंता नहीं, डर पुलिस का ही है। रमानाथ, मैं सजा से बिल्कुल नहीं डरता, तुमसे कहा नहीं। एक दिन मुझे वाचनालय में जान पहचान की एक स्त्री दिखाई दी। हमारे घर बहुत आती जाती थी। मेरी स्त्री से बड़ी मित्रता थी। एक बड़े वकील की पत्नी है, उसे देखते ही मेरी नानी मर गई। ऐसा सिपटा गया कि उसकी ओर ताकने की हिम्मत न पड़ी। चुपके से उठकर पीछे के बरामदे में जा छिपा। अगर उस वक्त उससे दो चार बातें कर लेता तो घर का सारा समाचार मालूम हो जाता। और मुझे यह विश्वास है कि वह इस मुलाकात की किसी से चर्चा भी न करती, मेरी पत्नी से भी न कहती, लेकिन मेरी हिम्मत ही न पड़ी। अब अगर मिलना भी चाहूँ तो नहीं मिल सकता, उसका पता ठिकाना कुछ भी तो नहीं मालूम। देवीदीन <clears throat> तो फिर उसी को क्यों नहीं एक चिट्ठी लिखते? रमना, चिट्ठी तो मुझसे न लिखी जाएगी। देवीदीन, तो कब तक एक चिट्ठी लिखोगे? तब कब तक चिट्ठी न लिखोगे? रमना, देखा चाहिए, देखा चाहिए। देवीदीन, पुलिस तुम्हारे टो में होगी। देवीदीन चिंता में डूब गया। रमा का भ्रम हुआ, शायद पुलिस का भय इसे चिंतित कर रहा है। बोला, हाँ, इसकी शंका मुझे हमेशा बनी रहती है। तुम देखते हो मैं दिन को बहुत कम घर से निकलता हूँ, लेकिन मैं तुम्हें अपने साथ नहीं घसीटना चाहता। मैं तो जाऊंगा ही, तुम्हें क्यों उलझन में डालूं? सोचता हूँ कहीं और चला जाऊँ, किसी ऐसे गांव में जाकर रहूँ जहाँ पुलिस की गंध भी न हो। देवीदीन ने गर्व से सिर उठाकर कहा, मेरे बारे में तुम कुछ चिंता मत करो भैया, यहाँ पुलिस से डरने वाले नहीं हैं। किसी परदेसी को अपने घर ठहराना पाप नहीं है। हमें क्या मालूम किसके पीछे पुलिस है। यह पुलिस का काम है, पुलिस जाने। मैं पुलिस का मुखाबिर नहीं, जासूसी नहीं, गोइंदा नहीं। तुम अपने बचाए रखो, बचाए रहो। देखो भगवान क्या करते हैं। हाँ, कहीं बुढ़िया से ना कह देना, नहीं तो उसके पेट में पानी न पचेगा। यही बात ठीक बोला है। दोनों एक क्षण चुपचाप बैठे रहे। दोनों इस प्रसंग को इस समय बंद कर देना चाहते थे। सहसा देवी ने कहा, क्यों भैया, कहो तो मैं तुम्हारे घर चला जाऊं? किसी को कानों कान खान खबर न होगी। मैं इधर उधर से सारा ब्यौरा पूछाऊंगा, तुम्हारे पिता से मिलूंगा, तुम्हारी माता को समझाऊंगा, तुम्हारी घरवाली से बातचीत करूंगा, फिर जैसा उचित जान पड़े वैसा करना। रमा ने मन ही मन प्रसन्न होकर कहा, लेकिन कैसे पूछोगे दादा? लोग कहेंगे ना कि तुमसे इन बातों से क्या मतलब। देवीदीन ने ठट्टा मारकर कहा, भैया इससे से सहज तो कोई काम ही नहीं। एक जनेऊ गले में डाला और ब्राह्मण बन गए। फिर चाहे हाथ देखो, चाहे कुंडली बाँचो, चाहे शगुन विचारो, सब कुछ कर सकते हो। बुढ़िया भिक्षा लेकर आवेगी।
उसे देखते ही कहूँगा, माता तेरे पुत्र को, पुत्र के परदेश जाने का बड़ा संकट है। क्या तेरा कोई पुत्र विदेश गया है? इतना सुनते ही घर भर के लोग आ जाएँगे। वह भी आओगे, उसका हाथ देखूँगा। इन बातों से मैं पक्का हूँ भैया, तुम निश्चिंत रहो। कुछ कुछ कमा लाऊँगा, देख लेना। माघ मेला में ही, माघ मेला भी होगा, स्नान करता आऊँगा। रमा की आँखें मनोल्लास से चमक उठी, उसका मन मधुर कल्पनाओं के संसार में जा पहुँचा। जालपा उसी वक्त रतन के पास दौड़ जाएगी। दोनों भांति भांति के प्रश्न करेंगी, क्यों बाबा, वह कहाँ गए हैं? अच्छी तरह है ना? कब तक घर आवेंगे? कभी बाल बच्चों की सुधि आती है उनको? वहाँ किसी कामिनी के माया जाल में तो नहीं फंस गए? दोनों शहर का नाम भी पूछेंगी, कहीं दादा ने सरकारी रुपए चुका दिए हो तो मज़ा आ जाए, तब एक ही चिंता रहेगी। देवीदीन बोला तो तो है ना सलाह? रमानाथ, कहाँ जाएँगे दादा? कष्ट होगा। माँ का स्नान भी तो करूँगा, कष्ट के बिना कहीं पुत्र होता है। मैं तो कहता हूँ तुम भी चलो, मैं वहाँ सब रंग ढंग देख लूँगा। अगर देखना कि मामला टीचन है तो चैन से घर चले आना, कोई खटका मालूम हो तो मेरे साथ लौट आना। रमा ने हंसकर कहा, कहाँ की बात करते हो दादा, मैं तो यहाँ, मैं यूँ कभी न जाऊँगा। स्टेशन पर उतरते ही कहीं पुलिस का सिपाही पकड़ ले तो बस। देवी ने गंभीर होकर कहा, सिपाही क्या पकड़ लेगा, दिल लगी है। मुझसे कहो मैं प्रयागराज के थाने में ले जाकर खड़ा कर दूँ। अगर कोई तिरछी आँखों से भी देख ले तो मुँह छुड़वा लूँ। ऐसी बात है भला, सैकड़ों खूनियों को जानता हूँ जो यहाँ कलकत्ते में रहते हैं। पुलिस के अफसरों के साथ दावतें खाते हैं, पुलिस उन्हें जानती है, फिर भी उनका कुछ नहीं कर सकती। रुपए में बड़ा बल है भैया। रमा ने कुछ जवाब न दिया। उसके सामने यह नया प्रश्न खड़ा हुआ। जिन बातों को वह अनुभव न होने के कारण महाकष्ट साध्य समझता था, उन्हें इस बूढ़े ने निर्मूल कर दिया। और बूढ़ा शेखोबाजों में नहीं है, वह मुँह से जो कहता है उसे पूरा कर दिखाने की सामर्थ्य रखता है। उसने सोचा तो क्या मैं सचमुच देवीदीन के साथ घर चला जाऊँ? यहाँ कुछ रुपए मिल जाते तो नए सूट बनवा लेता, फिर शान से जाता। वह उस अवसर की कल्पना करने लगा जब वह नया सूट पहने हुए घर पहुंचेगा तो उसे देखते ही गोपी और विश्वम्भर दौड़ेंगे, भैया आए भैया आए, दादा निकल आएँगे। अम्मा को पहले विश्वास न आएगा, मगर जब दादा जाकर कहेंगे हाँ आ तो गए, तब तो वह रोती हुई द्वार की ओर चलेगी। इसी वक्त मैं पहुंचकर उनके पैरों पर गिर पड़ूँगा। जालपा वहाँ ना आएगी, वह मान के बैठी रहेगी। रमा ने मन ही मन यह वाक्य भी सोच लिए जो वह जालपा को मनाने के लिए कहेगा, शायद रुपयों की चर्चा न आए। इस विषय पर कुछ कहते हुए सभी को संकोच होगा। अपने प्रियजनों से जब कोई अपराध हो जाता है तो हम उघट कर उसे दुखित नहीं करते हैं, चाहते हैं कि उस बात को उसे ध्यान ही न आए। उसके साथ ऐसा व्यवहार करते हैं कि उसे हमारी ओर से जरा भी भ्रम न हो, वह भूलकर भी यह न समझे कि मेरी अपकीर्ति हो रही है। देवदी ने पूछा, क्या सोच रहे हो, चलोगे ना? रमा ने दबी जबान से कहा, तुम्हारी इतनी दया है तो चलूँगा, मगर पहले तुम्हें मेरे घर जाकर पूरा पूरा समाचार लाना पड़ेगा। अगर मेरा मन न भरा तो मैं लौट आऊँगा।
देवीदीन ने दृढ़ता से कहा, मंजूर। रमा ने संकोच से आँखें नीची करके कहा, एक बात और है। देवीदीन, क्या बात है कहो। मुझे कुछ कपड़े बन बनवाने पड़ेंगे, बन जाएँगे। मैं घर पहुंचकर तुम्हारे रुपए दिला दूँगा और मैं तुम्हारी गुरु दक्षिणा भी वहीं दे दूँगा। गुरु दक्षिणा भी मुझी को देनी पड़ेगी। मैंने तुम्हारे चार हरफ अंग्रेज़ी पढ़ा दिए, तुम्हारे, तुम्हारा इससे कोई उपकार ना होगा। तुमने मुझे जो पढ़ाए हैं उन्हें मैं उम्र भर नहीं भूल सकता। मुँह पर बड़ाई करना खुशामद है, लेकिन दादा माता पिता के बाद जितना प्रेम मुझे तुमसे है उतना और किसी से नहीं। तुमने ऐसे गाढ़े समय में मेरी बाँह पकड़ी जब मैं बीच धार में बहा जा रहा था। ईश्वर ही जाने अब तक मेरी क्या गति हुई होती, किस घाट लगा होता। देवी ने चूहा से कहा, और जो कहीं तुम्हारे दादा ने मुझे घर में न घुसने दिया तो? रमा ने हंसकर कहा, दादा तुम्हें अपना बड़ा भाई समझेंगे, तुम्हारी इतनी खातिर करेंगे तुम उब जाओगे। जालपा तुम्हारे चरण धो धो पिएगी, तुम्हारी इतनी सेवा करेगी कि जवान हो जाओगे। वाह। देवीदीन ने हंसकर कहा, तब तो बुढ़िया डाह के मारे जल मरेगी, मानेगी नहीं। नहीं तो मेरा जी चाहता कि हम दोनों यहाँ से अपना डेरा डंडा लेकर चलते और वहीं अपनी सिर की तानते, तुम लोगों के साथ ज़िंदगी के बाकी दिन आराम से कट जाते, मगर इस चुड़ैल से कलकत्ता न छोड़ा जाएगा। तो बात पक्की हो गई ना? हाँ पक्की ही है। दुकान खुले तो चले, कपड़े लावें, आज ही सिलने को दे दे दें। देवीदीन के चले जाने के बाद रमा बड़ी देर तक आनंद कल्पनाओं में मग्न बैठा रहा। जिन भावनाओं को उसने कभी मन में आश्रय न दिया था, जिनकी गहराई और विस्तार और उद्योग से वह इतना भयभीत था कि उनमें फिसल कर डूब जाने के भय से चंचल मन को उधर भटकने भी न देता था, उसी अथाह अछोर और कल्पना सागर में वह आज स्वच्छंद रूप से क्रीड़ा करने लगा। उसे अब एक नौ, नौका मिल गया मिल गया था मिल गई थी। वह त्रिवेणी की सैर और अल्फ्रेड पार्क की बाहर, वह खुसरो बाग का आनंद, वह मित्रों के जलसे सब याद आकर दिल हृदय को गुनगुनाने लगे। रमेश उसे देखते ही गले लिपट जाएँगे। मित्रगण पूछेंगे, कहाँ गए थे यार, खूब खूब शहर की। रतन उसकी खबर पाते ही दौड़ी आएगी और पूछेगी, तुम कहाँ ठहरे थे बाबूजी? मैंने सारा कलकत्ता छान मारा, फिर जालपा की मान प्रतिमा प्रतिमा सामने खड़ी हुई आ खड़ी हुई। सहसा देवीदीन ने आकर कहा, भैया दस बज गए, चलो बाज़ार होते आवे। रमा ने चौंक कर पूछा, क्या दस बज गए? देवीदीन, दस नहीं ग्यारह का अमल होगा। रमा चलने को तैयार हुआ, लेकिन द्वार तक आकर रुक गया। देवीदीन ने पूछा, क्यों खड़े हो, कैसे हो गए? तुम ही चलो, चले आओ, मैं जाकर क्या करूँगा? क्या डर रहे हो? नहीं, डर नहीं रहा हूँ, मगर क्या फ़ायदा, मैं अकेले जाकर क्या करूँगा? मुझे क्या मालूम तुम्हें कौन कपड़ा पसंद है, चलकर अपनी पसंद से ले लो, वही दर्जी को दे देंगे। तुम जैसा कपड़ा लेना चाहो, मुझे सब पसंद है।
तुम्हें किस बात का डर है? पुलिस तुम्हारा कुछ नहीं करेगी, कोई तुम्हारी तरफ़ ताक, ताकेगा भी नहीं। मैं डर नहीं रहा हूँ दादा, जाने की इच्छा नहीं है। डर नहीं रहे तो क्या कर रहे हो? कह रहे हो, कह रहा हूँ कि कोई तुम्हें कुछ न कहेगा, इसका मेरा जिम्मा, मुद्दा तुम्हारी जान निकली जाती है। देवीदीन ने बहुत समझाया, आश्वासन दिया, पर रमा जाने पर राज़ी न हुआ। वह डरने से कि, कितना ही इनकार करे, पर उसकी हिम्मत घर से बाहर निकलने की न पड़ती थी। वह सोचता था, अगर किसी सिपाही ने पकड़ लिया तो देवीदीन क्या कर लेगा? माना सिपाही से इसका परिचय भी हो तो यह आवश्यक नहीं होगा कि सरकारी मामले में मैत्री का निर्वाह करे। यह मिन्नत खुशामद करके रह जाएगा। जाएगी मेरे सिर, कहीं पकड़ जाऊँ तो प्रयाग के बदले जेल जाना पड़े। आखिर देवीदीन लाचार होकर अकेला ही गया। देवीदीन घंटे भर में लौटा तो देखा रमा छत पर टहल रहा है। बोला, कुछ खबर है? क्या बज गए? बारह का अमल है। आज रोटी न बनाओगे क्या? घर जाने की खुशी में खाना पीना छोड़ दोगे? रमा ने झेप कर कहा, बना लूँगा दादा, जल्दी क्या है? यह देखो न, नमूने लाया हूँ, इनमें जौन पसंद है कर लो, ले लूँ। यह कहकर देवीदीन ने ऊनी और रेशमी कपड़ों के सैकड़ों नमूने निकाल कर रखे। पाँच छह रुपए गज से कम का कोई कपड़ा न था। रमा ने नमूनों को उलट पलट कर देखा और बोला, इतने महँगे कपड़े क्यों लाए हो दादा? और सस्ते न थे? सस्ते थे, मुदा बिलायती थे। तुम बिलायती कपड़े नहीं पहनते? इधर बीस साल से तो नहीं लिए, उधर की बात तो नहीं कहता। कुछ बेसी दाम लग जाता है, पर रुपया तो देश में ही रह जाता है। रमा ने लजाते हुए कहा, तुम नियम के बड़े पक्के हो दादा। देवीदीन की मुद्रा सहसा तेजवान हो गई, उसकी बुझी आँखें चमक उठी, देह की नसें तन गई। आकर के बोला, जिस देश में रहते हैं, जिसका अन्न जल खाते हैं, उसके लिए इतनी भी न करे तो जीने को धिक्कार है। दो जवान बेटे इसी सुदेशी की भेंट कर चुका हूँ भैया। ऐसे ऐसे पट्ठे थे कि तुमसे क्या कहें। दोनों विदेशी कपड़ों की दुकान पर तैनात थे। क्या मजाल थी कि कोई ग्राहक दुकान पर आ जाए। हाथ जोड़कर घिघिया कर धमका कर लजवा कर सबको फेर लेते थे। बजाजे में सियार लौटने लगे। सबों ने जाकर कमिश्नर से फरियाद की। सुनकर आग हो गया। बीस फौजी गोरे भेजे कि अभी जाकर बाजार से पहरे उठा दो। गोरों ने दोनों भाइयों से कहा, यहाँ से चले जाओ। मुदा वही वह अपनी जगह से जौ भर भी न हिले। भीड़ लग गई। गोरे उन पर घोड़े चढ़ा लाते थे, पर दो, दोनों चट्टान की तरह डटे खड़े थे। आखिर जब इस तरह कुछ बस न चला न न चला तो सबों ने डंडों से पीटना शुरू कर दिया। दोनों भी डंडे खाते थे, पर जगह से न हिलते थे। जब बड़ा भाई गिर पड़ता पड़ा तो छोटा उसकी जगह पर आ खड़ा हुआ। अगर दोनों अपने डंडे संभाल लेते तो भैया उन बीसों को मार भगाते, लेकिन हाथ उठाना तो बड़ी बात है, सिर तक न उठाया। अंत में छोटा भी वहीं गिर पड़ा। दोनों को लोगों ने उठाकर अस्पताल भेजा। उसी रात को दोनों सिधार गए। तुम्हारे चरण छूकर कहता हूँ भैया, उस वक्त ऐसा जान पड़ता था कि मेरी छाती गज भर की हो गई है, पाँव जमीन पर न पड़ते थे। यही उमंग आती थी कि भगवान ने औरों को पहले न उठा लिया होता तो इस समय उन्हें भेज देता। जब अर्थी चली है तो एक लाख आदमी साथ थे। बेटों को गंगा में सौंप कर मैं सीधे बजाजे पहुँचा और उसी जगह खड़ा हुआ जहाँ दोनों वीरों की लाश गिरी थी।
गाहक के नाम चिड़िए का पूत न तक दिखाई दे दिया। आठ दिन वहाँ से हिला तक नहीं, बस भोर के समय आध घंटे के लिए घर आता था और नहा धोकर कुछ जलपान करके चला जाता था। नवे दिन दुकानदारों से ने कसम खाई कि विलायती कपड़े अब न मंगवाएँगे। तब पहरे उठा लिए गए, तब से विदेशी दिया सलाई तक घर में नहीं लाया। रमा ने सच्चे दिल से कहा, दादा, तुम सच्चे वीर हो और वे दोनों लड़के भी सच्चे योद्धा थे। तुम्हारे दर्शन से आँखें पवित्र होती हैं। देवी ने इस भाव से देखा, मानो इस बड़ाई को वह बिल्कुल अतिशयोक्ति नहीं समझता। शहीदों की शान से बोला, इतने बड़े बड़े आदमियों से किए कुछ न कुछ होगा, कुछ न होगा। इन्हें बस रोना आता है छोकरियों की भांति बिसरने के सिवा इनसे और कुछ नहीं हो सकता। बड़े बड़े देशभक्तों को बिना विलायती शराब के चैन नहीं आता। उनके घर में जाकर देखो तो एक भी देसी चीज़ न मिलेगी। दिखाने को दस बीस कुर्ते गाड़े के बनवा लिए, घर का और सब सामान विलायती है। सब के सब भोग विलास में अंधे हो रहे हैं, छोटे भी और बड़े भी। उस पर दावा यह है कि देश का उद्धार करेंगे।